नमस्कार, Chanakya IAS Academy में आपका स्वागत है। एमसीक्यू से संबंधित आज के इस वीडियो में हम देखते हैं कि कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। बढ़ते हैं अपने पहले प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है कि पेट्रोलियम निर्यातक देशों के संगठन, जिसे संक्षेप में ओपेक कहते हैं, उससे संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन, ओपेक प्लस सदस्य देशों में ईरान, कुवैत, सऊदी अरब और वेनेजुएला शामिल हैं। दूसरा कथन कि गैबॉन ने जुलाई 2016 में ओपेक से अपनी सदस्यता समाप्त कर दी। और तीसरा कथन, 2019 तक ओपेक में 14 सदस्य देश हैं। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा या से कथन सही है? तो ऑप्शन ए केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन बी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन सी केवल पहला और तीसरा, ऑप्शन डी केवल तीसरा। आइए देखते हैं कि इसका सही जवाब क्या है। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, यानी कि केवल तीसरा कथन सही है। आइए देखते हैं इसकी व्याख्या। सबसे पहली बात यह कि आखिर यह प्रश्न क्यों आया। इस प्रश्न के आने का कारण यह है कि हाल ही में ओपेक प्लस ने क्या किया है कि जो ऑयल का प्रोडक्शन है उसके कट करने की या ऑयल प्रोडक्शन में कमी करने की घोषणा की है, जिसके कारण कच्चे तेल के दाम में अप्रत्याशित वृद्धि देखी जा रही है। वहीं अगर हम ओपेक की बात करें तो ओपेक को 1960 ईस्वी में स्थापित किया गया था और यह एक स्थायी अंतर सरकारी संगठन है। अगर संस्थापक देशों की हम बात करें उसमें इराक, ईरान, कुवैत, सऊदी अरब और वेनेजुएला जैसे देश शामिल हैं। इस संगठन का लक्ष्य है तेल की आपूर्ति सहित तेल की जो कीमत है उसका प्रबंधन करना और ओपेक का मुख्यालय वियना में है, वियना जो ऑस्ट्रिया में है। ओपेक में उन सभी तेल निर्यातक देशों को सदस्यता मिल सकती है जो ओपेक के आदर्शों को साझा करते हैं या उनके आदर्शों के साथ चलना पसंद करते हैं। वहीं अगर हम गैबॉन की बात करें तो गैबॉन ने जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे में ओपेक की सदस्यता समाप्त कर दी थी, लेकिन जुलाई 2016 में गैबॉन फिर से उसके साथ जुड़ गया। और 2016 में ही ओपेक ने ओपेक प्लस बनाने की घोषणा की थी और उसकी घोषणा का यह कारण था, मतलब ओपेक प्लस बनाने का जो उद्देश्य था वह यह था कि 2011 से अमेरिकी शेल तेल उत्पादन में भारी वृद्धि हुई थी और उस भारी वृद्धि के कारण कच्चे तेल की कीमत में गिरावट आई थी। ओपेक प्लस में 11 देश हैं, जिसमें महत्वपूर्ण देशों की अगर हम बात करें तो रूस, कजाकिस्तान, अजरबैजान, मैक्सिको और ओमान शामिल हैं। वहीं ओपेक में 13 सदस्य देश हैं, जहां देशों के नाम आपके सामने स्क्रीन पर है। हम बढ़ते हैं अपने दूसरे प्रश्न की ओर।
दूसरा प्रश्न है कि भारत में जनहित याचिका संक्षेप में पीआईएल के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन कि जनहित याचिका की अवधारणा की शुरुआत न्यायमूर्ति पी एन भगवती द्वारा की गई। दूसरा कथन, भारत में जनहित याचिका का पहला मामला हुसैन आरा खातून बनाम बिहार राज्य था। तीसरा कथन, जिस मामले में यौन उत्पीड़न को मौलिक संवैधानिक अधिकारों के उल्लंघन के रूप में मान्यता दी गई थी वह विशाखा बनाम राजस्थान राज्य था। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सही है? ऑप्शन चार है। ऑप्शन ए पहला, दूसरा और तीसरा, ऑप्शन बी केवल पहला और तीसरा, ऑप्शन सी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन डी केवल पहला और दूसरा। देखते हैं इसका सही जवाब क्या है। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, यानी कि पहला, दूसरा और तीसरा, तीनों के तीनों कथन सही है। यहाँ हम आपको बता दें कि विशाखा बनाम राजस्थान राज्य को इसलिए पीआईएल के प्रश्न के अंतर्गत रखा गया है क्योंकि यह मामला भी न्यायपालिका में जनहित याचिका के माध्यम से ही पहुंचा था। अब हम देखते हैं इसकी व्याख्या। व्याख्या के अंतर्गत हम बात करें, सबसे पहले यह देखें कि आखिर इस पर प्रश्न क्यों बना है। प्रश्न इसलिए बना है कि हाल ही में दिल्ली हाईकोर्ट के द्वारा यह निर्णय दिया गया कि जो पीआईएल है उस पीआईएल को जब भी लाया जाए तो उसका उद्देश्य स्वच्छ होना चाहिए, स्पष्ट होना चाहिए, ना कि उसके अंतर्गत किसी प्रकार की राजनीतिक प्रतिशोध या बदले की भावना होनी चाहिए या व्यक्तिगत बदले की भावना होनी चाहिए। वही अगर हम जनहित याचिका की बात करें तो जनहित याचिका के अंतर्गत अदालत में सामूहिक कल्याण को प्रभावित करने वाले अगर कोई निर्णय होते हैं, अगर कोई कार्य होते हैं तो उसको चुनौती दी जाती है। और किसी भी कानून में यह स्पष्ट रूप से व्याख्यायित नहीं है कि हाँ पीआईएल आखिर होता क्या है या पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन आखिर क्या है। वहीं आगे जनहित याचिका की अवधारणा की शुरुआत न्यायमूर्ति पी एन भगवती द्वारा की गई थी। भारत में जो जनहित याचिका का पहला रिपोर्ट है, वो जो मामला हुआ है हुसैन आरा खातून बनाम बिहार राज्य था। और जिस मामले में यौन उत्पीड़न को मौलिक संवैधानिक अधिकार के उल्लंघन के रूप में मान्यता दी गई वह विशाखा बनाम राजस्थान राज्य था। बढ़ते हैं तीसरे प्रश्न की ओर। तीसरा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा या से पीएमआई मतलब परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स क्रय प्रबंधक सूचकांक के बारे में गलत है। पहला कथन कि पीएमआई की गणना मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर और सर्विस सेक्टर दोनों के लिए संयुक्त रूप से की जाती है। दूसरा कथन, यदि पिछले महीने का पीएमआई चालू महीने के पीएमआई से अधिक है तो यह इंगित करता है कि अर्थव्यवस्था एक विस्तारवादी चरण में है, मतलब ये या आर्थिक क्रियाकलाप में बढ़ोतरी हो रही है। नीचे दिए गए कूट से सही का चयन करना है। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी पहला और दूसरा दोनों, ऑप्शन डी ना तो पहला ना ही दूसरा। और यहां पर हमें यह बताना है कि कौन से कथन गलत हैं। देखते हैं इसका सही जवाब क्या है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, मतलब ये कि पहला और दूसरा दोनों कथन गलत है।
यहाँ यह महत्वपूर्ण है कि हम पीएमआई से संबंधित प्रश्न पर चर्चा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हाल ही में पीएमआई से संबंधित जो आंकड़े आए गए उस आंकड़ों के अनुसार यह देखा गया कि फरवरी माह की तुलना में मार्च महीने में जो पीएमआई से संबंधित आंकड़े हैं वो ज़्यादा हैं। इसका मतलब यहाँ पर यह है कि जो आर्थिक क्रियाकलाप है उसमें बढ़ोतरी हो रही है। इतना ही नहीं, जो पीएमआई से संबंधित आंकड़े आए हैं उसमें यह देखा गया है कि जनवरी से लेकर मार्च तक के इस तीन महीने का जो एवरेज है वह एवरेज भी क्या देखा जा रहा है कि पिछले तिमाही की तुलना में ज़्यादा है। वही अगर हम पीएमआई की गणना की बात करें तो इसमें दोनों मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर और सर्विस सेक्टर दोनों के लिए जो आंकड़े आते हैं वो अलग-अलग आते हैं, मतलब दोनों की जो गणना होती है वो अलग-अलग होती है। साथ ही साथ यदि पिछले महीने का पीएमआई जो चालू माह के पीएमआई से अगर अधिक हो तो यह बताता है कि अर्थव्यवस्था एक संकुचनकारी चरण में है, मतलब यहाँ पर यह कि आर्थिक क्रियाकलाप का विस्तार नहीं हो रहा है। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है कि नासा द्वारा चंद्र मिशन के लिए नियुक्त किया गया पहला अफ्रीकी अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री कौन है? ऑप्शन है option A Christina Koch, option B Victor Glover, option C Michael Collins और ऑप्शन डी माई जेमिसन। आइए देखते हैं इसका सही जवाब क्या है। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी यानी कि विक्टर ग्लोवर। ये करते हैं इसकी व्याख्या। व्याख्या के अंतर्गत हम जैसे कि स्क्रीन पर देख रहे हैं कि हाल ही में नासा ने आर्टेमिस जो मिशन है उसके लिए सदस्यों की घोषणा की थी, सदस्यों के नामों की घोषणा की थी। तो नासा ने जो चंद्र मिशन है वहां के लिए अंतरिक्ष यात्रियों के रूप में नियुक्त होने वाली पहली महिला और पहली अफ्रीकी अमेरिकी की चयन की है। क्रिस्टीना कोच जो कि पेशे से एक इंजीनियर है को आर्टेमिस दो चंद्र फ्लाईवे के लिए एक मिशन विशेषज्ञ के रूप में चुना गया है। वहीं जबकि विक्टर ग्लोवर जो कि पेशे से अमेरिकी नौसेना एविएटर हैं, चंद्र मिशन पर जाने वाले वो पहले अश्वेत अंतरिक्ष यात्री बनेंगे। बढ़ते हैं अपने पांचवें प्रश्न की ओर। प्रश्न है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन, IRB infrastructure trust national stock exchange में सूचीबद्ध होने वाला पहला निजी इनविट बन गया है। दूसरा, यह निवेशकों को सड़क और बिजली जैसी बुनियादी ढांचा परियोजनाओं में निवेश करने की अनुमति देगा। हम बात कर रहे हैं किसकी? आईआरबी इंफ्रास्ट्रक्चर ट्रस्ट की। तो ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा या से कथन सही है? ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी पहला और दूसरा दोनों, ऑप्शन डी ना तो पहला ना ही दूसरा। देखते हैं इसका सही जवाब क्या है। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, मतलब पहला और दूसरा दोनों कथन सही है। इसकी व्याख्या, तो व्याख्या के अंतर्गत हम जैसा कि स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि हाल ही में समाचार पत्र में यह खबर आई कि जो आईआरबी इंफ्रास्ट्रक्चर ट्रस्ट है उसे नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट किया गया है।
और IRB infrastructure trust national stock exchange में सूचीबद्ध होने वाला यह पहला निजी इनविट बन गया है। यहाँ गौर करना, पहला निजी इनविट बन गया है। और यह निवेशकों को, जो इन्वेस्टर्स हैं, उनको सड़क और बिजली जैसी जो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है उसमें निवेश करने के लिए अनुमति देगा और एक प्लेटफॉर्म उपलब्ध कराएगा। वहीं अगर हम इनविट की बात करें, मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट की बात करें, तो यह एक वित्तीय साधन है, वित्तीय इंस्ट्रूमेंट है जो ठीक म्यूचुअल फंड के समान कार्य करता है। उसके अंतर्गत जो निवेशक हैं वो छोटी-छोटी मात्रा में अपनी पूंजी को इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं और उस पूंजी पर उनको रिटर्न मिलता है। और ये जो पूंजी निवेशकों के द्वारा निवेश किया जाता है उसको इनविट से जुड़ी जो संस्था होती है वह इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे प्रोजेक्ट पर या इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट वाले प्रोजेक्ट पर निवेश करती है। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है कि वर्धित रक्षा सहयोग समझौते, मतलब enhance defence cooperation agreement EDCA के तहत फिलीपींस द्वारा नए ठिकानों की घोषणा के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन कि 2016 के संवर्धित रक्षा सहयोग समझौते यानी कि इनहेंस डिफेंस कोऑपरेशन एग्रीमेंट के तहत अमेरिका के पास 10 सैन्य बेस तक पहुंचे। दूसरा, फिलीपींस द्वारा घोषित 4 अतिरिक्त सैन्य बेस का उद्देश्य दक्षिण चीन सागर पर चीन की बढ़ती मुखरता का मुकाबला करना है। और तीसरा, नए सैन्य बेस ताइवान और दक्षिण चीन सागर के पास स्थित है। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा या से कथन सही है? ऑप्शन ए केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन बी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन सी केवल पहला और तीसरा, ऑप्शन डी पहला दूसरा और तीसरा। देखते हैं इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, मतलब कि पहला और तीसरा कथन सही है, दूसरा कथन सही नहीं है। इसकी अगर हम व्याख्या देखें तो व्याख्या के अंतर्गत हम यहाँ पर यह देख रहे हैं कि हाल ही में फिलीपींस ने 4 अतिरिक्त मिलिट्री बेस यूएस ट्रूप्स को अलॉट किए गए और 2004 के संवर्धित रक्षा सहयोग समझौते, जिसे संक्षेप में ईडीसीए कहते हैं, इसके तहत अमेरिका के पास 5 सैन्य ठिकानों तक पहुंच है। फिलीपींस द्वारा घोषित जो 4 अतिरिक्त सैन्य ठिकाने हैं, इसका उद्देश्य क्या है? उद्देश्य है कि दक्षिण चीन सागर पर जो चीन की बढ़ती मुखरता है उसका मुकाबला करना। और जो नए सैन्य ठिकाने वो ताइवान और दक्षिण चीन सागर के पास स्थित हैं, जैसा कि हम इस मैप में देख सकते हैं। और ये जो 4 नए सैन्य बेस दिए गए हैं वो देखिए, पलावन, जैम्बेल्स, जैम्बेल्स और कैगियान, ये 4 बेस हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि हाल ही में कौन सा देश नाटो में शामिल हुआ है? Option A Sweden, option B Italy, option C Finland और ऑप्शन डी स्पेन। इसका सही जवाब क्या है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी यानी कि फिनलैंड। करते हैं इसकी व्याख्या। व्याख्या के अंतर्गत जैसा कि हमें पता है कि हाल ही में फिनलैंड को नाटो की सदस्यता मिली है और 2023 में नाटो की सदस्यता प्राप्त करने वाला फिनलैंड देश बना है। और नाटो अमेरिका, कनाडा, कई यूरोपीय देशों द्वारा अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में गठित एक सैन्य गठबंधन है। और अगर इसके उद्देश्य की हम बात करें तो इसका उद्देश्य है कि सोवियत संघ के विरुद्ध सामूहिक सुरक्षा प्रदान करना नाटो में शामिल देशों को। फिनलैंड जो हाल ही में नाटो का सदस्य बना है वह नाटो का इकतीसवां सदस्य देश है। और यहाँ पर हम देख रहे हैं कि नाटो के मूल सदस्य कौन-कौन से हैं, तो मूल सदस्य हैं Belgium, Canada, Denmark, France, Iceland, Italy, Netherland, Norway, Iceland, Italy, पुर्तगाल, यूएसए और यूके। इसके साथ ही एमसीक्यू से संबंधित इस वीडियो को हम ये विराम देते हैं। फिर मिलते हैं नए प्रश्नों के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.